नमस्कार दोस्तों, I am sure आप पिछले काफी टाइम से gupkar के बारे में सुन रहे होंगे। ये जो पर्टिकुलर वर्ड है ये काफी ज्यादा चर्चा में है। तो क्या आपने इसके बारे में कभी सोचा कि gupkar है क्या एग्जैक्टली, कहां से ये वर्ड निकल कर आया है gupkar? और आपने देखा होगा कि जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी, उनका यहां पर बयान आया है कि ये gupkar एक तरह का गैंग है जो कि अनहोली ग्लोबल गठबंधन इसको बता रहे हैं। अब इसको देखकर जो फारूक अब्दुल्ला है उनका यहां पर बयान आया कि शायद अमित शाह ने मेरी जो हिस्ट्री है वो नहीं पढ़ा है, और इसी को लेकर काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी हो गई है। किसी का कहना है कि gupkar alliance है, ये कुछ चुनाव होने जा रहे हैं। तो don't worry, सब कुछ इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं इसके बारे में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले समझते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। तो सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर को जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह, उन्होंने यहां पर ये जो पूरा एक अलायंस है jammu kashmir के अंदर, वहां की जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके जो लीडर्स हैं उन्होंने एक अलायंस बनाया था। मैं आपको आगे बताऊंगा, don't worry. तो इस अलायंस को बेसिकली यहां पर सेवनटीन्थ नवंबर को अमित शाह जी ने कहा ये एक तरह का gupkar gang है, अनहोली गठबंधन उसको बताया। और उन्होंने ये कहा कि ये जो अलायंस है बेसिकली ये चाहता है कि फॉरेन फोर्सेस जो हैं आर्टिकल 370 के इशू पर इंटरवीन करें, इसीलिए मैं इसको gupkar gang कहता हूं। तो चलिए इसको अच्छे से समझते हैं। यहां पर क्या है कि आपको समझना पड़ेगा सबसे पहले gupkar declaration के बारे में। आपको याद होगा एक साल पहले, that is on fifth August 2019, I am sure आप सबको ये डेट पता होगा कि जब ये आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया गया था और इसके थ्रू जो jammu kashmir को स्पेशल स्टेटस मिला हुआ था इसको यहां पर रिवोक कर दिया गया था। ये जो स्टेप लिया गया था पार्लियामेंट के अंदर फिफ्थ ऑफ अगस्त को। तो फिफ्थ ऑफ अगस्त के पहले अगर आप कुछ प्रक्रिया आपको याद हो तो आपको याद होगा कि jammu kashmir के अंदर बहुत सारी पैरामिलिट्री फोर्सेस भेजी भेजी जा रही थी सेंटर की तरफ से। इवन यहां पर एक न्यूज सामने आई थी कि जो अमरनाथ के पिलग्रिम्स हैं वो जल्दी से जल्दी वापस आ जाएं। तो एक तरह का यहां पर काफी भारत भर में, पूरे भारत में, इवन jammu kashmir के अंदर लोगों को काफी ज्यादा आशंका थी कि ये हो क्या रहा है अचानक से इतनी सारी पैरामिलिट्री फोर्सेस का कश्मीर के अंदर आना, तो किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। इसको देखते हुए क्या हुआ कि एक दिन पहले, ये जो फिफ्थ अगस्त को ये पूरा प्रकरण हुआ था पार्लियामेंट में, उसके जस्ट एक दिन पहले that is fourth of August को यहां पर jammu kashmir के अंदर जो श्रीनगर है वहां पर फारूक अब्दुल्ला के घर पर जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उन्होंने यहां पर आपस में बैठकर एक तरह से बातचीत की। बेसिकली जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं इसमें बीजेपी को छोड़कर जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं जम्मू कश्मीर में, सभी ने मिलकर यहां पर एक बैठक की। And let me tell you कि जो फारूक अब्दुल्ला का घर है श्रीनगर के अंदर, वो है आपका gupkar रोड पर। जी हां, gupkar रोड पर है और यहीं से ये पूरा वर्ड सामने निकल कर आता है gupkar declaration. तो यहां पर फोर्थ ऑफ अगस्त को ये जो पार्टीज मिली थी उन्होंने यहां पर एक ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी किया कि आर्टिकल 370 के ऊपर क्लैरिफिकेशन आए, क्योंकि आपको याद रखना है फोर्थ ऑफ अगस्त को किसी को कुछ नहीं पता था कि फिफ्थ ऑफ अगस्त को क्या होना है। तो यहां पर इन्होंने ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी किया। अब ज्वाइंट स्टेटमेंट में क्या क्या कहा गया, सभी पार्टीज ने मिलकर यहां पर डिफेंड किया कि जम्मू कश्मीर की जो आइडेंटिटी है, स्टेटस है, वो वैसे ही होना चाहिए। अगर सरकार किसी भी तरह का कदम उठाती है आर्टिकल 35 ए 370 को लेकर तो ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा। और यहां पर ये जो पार्टीज हैं उन्होंने एक तरह से रिक्वेस्ट किया प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट को कि जम्मू कश्मीर के लोगों को यहां पर वो सूचना दे कि आखिरकार वो कर क्या रहे हैं, क्यों इतनी सारी फोर्सेज आ रही हैं, अमरनाथ के यात्रियों को वापस भेजने को बोला जा रहा है। तो ये पार्टीज ने यहां पर ये ज्वाइंट स्टेटमेंट जारी किया और इसी ज्वाइंट स्टेटमेंट को बोला गया दोस्तों gupkar declaration. और gupkar क्यों आया? क्योंकि ये जो बैठक हुई थी वो gupkar रोड पर जो फारूक अब्दुल्ला का घर है वहां पर हुआ था। I hope कि अब आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। अब देखिए क्या होता है, ठीक एक साल के बाद यहां पर वापस से जब जम्मू कश्मीर के लीडर्स को आपको पता है कि काफी लंबे समय तक उनको रखा गया था, हाउस अरेस्ट किया गया, उसके बाद यहां पर उनको धीरे धीरे रिलीज कर दिया गया, आपने देखा होगा। तो एक साल के बाद वापस से ये सारी पार्टीज मिलती हैं और फिर से उन्होंने यहां पर साइन किया और फिर से ये जो पूरा मुद्दा है gupkar declaration का वो यहां पर सामने आ जाता है। अब हम आते हैं कि ये gupkar alliance क्या है। gupkar alliance समझने के लिए आपको समझना पड़ेगा कि रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट ने, क्योंकि आपको पता है कि जम्मू कश्मीर अब एक यूनियन टेरिटरी हो गया है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने रिसेंटली यहां पर अनाउंस किया कि हम एक लोकल बॉडी क्रिएट करेंगे। आपको पता है कि इंटरनेशनली भी कई कई जगह से यहां पर आवाज उठ रही है कि कश्मीर के अंदर एक तरह से जो चुनाव है उसकी प्रक्रिया स्टार्ट होनी चाहिए। तो बेसिकली जम्मू कश्मीर के अंदर एक लोकल बॉडी के चुनाव हो उसको लेकर अनाउंस किया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, डोंट वरी। तो यहां पर क्या होता है कि ये जो gupkar declaration की जो पार्टीज थी उनमें से करीब सेवन पार्टीज, जी हां उनके नाम आप देख सकते हो, नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी तो रहेगी, पीडीपी आपको पता है कि जो महबूबा मुफ्ती है उनकी पार्टी है और नेशनल कॉन्फ्रेंस जो अब्दुल्ला की पार्टी है। उसके अलावा सीपीआई, सीपीआईएम और जो आपके अलग अलग और भी कई सारे लोकल पार्टीज हैं उनके भी नाम आप देख सकते हो। तो ये जो सेवन पार्टीज हैं वो एक साथ आते हैं और वो अनाउंस करते हैं एक तरह का अलायंस, और ये अलायंस का फॉर्मल नेम क्या होता है आप देख सकते हो, People's Alliance for Gupkar Declaration, PAGD। तो बेसिकली ये जो अलायंस है वो एक साथ आ जाते हैं ताकि वो एक साथ मिलकर ये जो चुनाव है लोकल बॉडीज का वो लड़ेंगे। यहां पर पहले तो इन सबने अनाउंस किया था कि हम चुनाव नहीं लड़ेंगे, लेकिन अचानक से ये जो पार्टीज थी gupkar declaration की वो साथ में आती हैं और यहां पर अनाउंस करती हैं कि वो चुनाव लड़ेंगी। और उन्होंने अनाउंस किया कि वो चाहते हैं कि आर्टिकल 370 वापस से रिस्टोर हो, स्पेशल स्टेटस जो था वो वापस से हो, इसलिए हम यहां पर चुनाव लड़ रहे हैं लोकल बॉडीज का। अब ये जो अलायंस है दोस्तों, ये जो People's Alliance for Gupkar Declaration है, इसके जो चेयरमैन है वो डिक्लेयर कर दिया गया फारूक अब्दुल्ला, जो नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर हैं फारूक अब्दुल्ला उनको, और जो महबूबा मुफ्ती जो कि पीडीपी की लीडर हैं उनको as a vice chairperson announce कर दिया गया। और यहां पर अब्दुल्ला ने यह भी बताया कि ये एंटी बीजेपी अलायंस है, ये एंटी नेशनल अलायंस नहीं है, उन्होंने ऐसा यहां पर बयान दिया। इसके अलावा उन्होंने ये बोला कि इस अलायंस का मेन मकसद है कि जो स्टेक होल्डर्स हैं जम्मू कश्मीर में और बाकी जगह, उनके साथ रेजोल्यूशन करना, डायलॉग करना, ताकि चीजें सही से हो सकें। ठीक है, I hope कि अब आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम आते हैं कि ये जो लोकल बॉडीज हैं ये कैसे वर्क करेंगे, ये जो नया लोकल इलेक्शन जो कि आप न्यूज में सुन रहे होंगे ये यहां पर कैसे स्टार्ट हुआ। तो देखिए, पहले क्या होता था कि जम्मू कश्मीर के अंदर लोकल बॉडी जिसका नाम होता था डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट बोर्ड, अब ये हट जाएगा क्योंकि जम्मू कश्मीर का स्पेशल स्टेटस हटने के बाद ये सारी चीजें हट गई। अब यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने अनाउंस किया कि हम एक नया बॉडी क्रिएट करेंगे जिसका नाम होगा district development council. Jammu Kashmir के अंदर जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, अभी आप इसके नाम देख सकते हो, टोटल 20 डिस्ट्रिक्ट यहां पर आप देख पाओगे। तो हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक काउंसिल बनेगा जिसका नाम होगा डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल, और हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर यहां पर 14 कॉन्स्टिट्यूएंसीज होंगी। मतलब ये जितने भी 20 डिस्ट्रिक्ट आप यहां पर देख रहे हो इसमें 14 14 कॉन्स्टिट्यूएंसीज होंगी, और ये 14 कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है 14 कॉन्स्टिट्यूएंसीज हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये जो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल है उसके चेयरपर्सन कौन होंगे, वाइस चेयरपर्सन कौन होंगे, वो इसी 14 लोगों में से होंगे। अब I hope कि समझ में आ रहा होगा। सपोज ये वाला डिस्ट्रिक्ट है, मैं कहता हूं ये किश्तवाड़ वाला डिस्ट्रिक्ट है, यहां पर 14 लोग सेलेक्ट किए गए और ये डायरेक्ट इलेक्शन होगा, डायरेक्टली लोगों के द्वारा चुने जाएंगे। तो 14 लोग यहां पर 14 पर्सन इलेक्ट हुए हैं एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर। ये 14 लोग मिलकर एक चेयरपर्सन डिक्लेयर करेंगे और एक वाइस चेयरपर्सन वो वोट करेंगे। तो हर एक डिस्ट्रिक्ट में इसी तरह से चीजें चलेंगी। तो यहां पर क्या होगा कि पहले वाला जो बोर्ड होता था जहां पर कैबिनेट मिनिस्टर हुआ करते थे, रिप्रेजेंटेटिव मिनिस्टर ऑफ स्टेट हुआ करते थे, वो अब इसके चेयरपर्सन नहीं होंगे। अब एक नया बॉडी क्रिएट होगा डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल, और ये बेसिकली किया गया है यहां पर एक अमेंडमेंट लाकर। जम्मू कश्मीर के अंदर भी एक पंचायती राज एक्ट था 1989 का, उसके अंदर अमेंडमेंट किया गया और ये पर्टिकुलर इलेक्शन कंडक्ट कराया जा रहा है। I hope कि यहां तक जितनी भी चीजें थी दोस्तों आपको मैंने बता दिया है। और इसी को लेकर ये जो अलायंस क्रिएट किया गया है इलेक्शन लड़ने के लिए, यहीं पर पूरा मुद्दा आ गया कि अमित शाह जी ने यहां पर अनाउंस कर दिया कि ये जो gupkar alliance है वो एक तरह का gupkar gang है और इसीलिए बार बार ये न्यूज में चल रहा है। और मैंने आपको जैसा बताया कि ये अनहोली ग्लोबल गठबंधन, और उन्होंने इनफैक्ट यहां पर कांग्रेस के ऊपर अटैक किया क्योंकि कांग्रेस भी यहां पर उन्होंने ये कहा कि इनफॉर्मल सीट शेयरिंग कर रही है gupkar alliance के साथ, तो उन्होंने एक तरह से क्लैरिफिकेशन मांगा कांग्रेस के ऊपर। लेकिन लेट मी टेल यू, यहां पर एक और इंटरेस्टिंग ये चीज है कि ऑल्दो जम्मू कश्मीर के अंदर अगर आप देखोगे तो बीजेपी किसी के साथ अलायंस में नहीं है, ये जो gupkar gang है। लेकिन आपको पता है जो लद्दाख वाला यूनियन टेरिटरी है उसके अंदर ही आपको कारगिल वाला पार्ट भी आएगा। जो कारगिल है वो जम्मू कश्मीर वाले के अंदर नहीं है। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूं मैप में, यहां पर जो आप देख रहे हो ये है पूरा, ये पूरा आपका लद्दाख वाला है। तो यहां पर जो कारगिल का एरिया है, यहां जो आप देख रहे हो पूरा, ये कारगिल का एरिया लद्दाख के अंदर आ गया है। तो कारगिल वाले एरिया में जो चुनाव हुए हैं, जो चीजें हो रही हैं, वहां पर बीजेपी नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ अलायंस में है। जी हां, बीजेपी नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ अलायंस में है, लेकिन बाकी जगह वो अलायंस में नहीं है। तो आप देख सकते हो सभी पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं अपना अपना गेम प्ले और सारी चीजें करने की कोशिश कर रही हैं। बट आई होप कि इस वीडियो के थ्रू आपको सब कुछ पता चल गया होगा कि gupkar gang है क्या, किस लिए यहां पर चर्चा हो रही है, अलायंस क्या है। जाने से पहले मैं आपके लिए दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं रिगार्डिंग जम्मू कश्मीर। पहला आपको बताना है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया था जम्मू कश्मीर का, पहले आपको याद हो कि इनका एक अलग से कॉन्स्टिट्यूशन होता था, तो यहां पर कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा कि किसने फ्रेम किया था यह कॉन्स्टिट्यूशन। और यहां पर आप मुझे यह भी बताइए कि 26 जनवरी 1957 ये किस चीज के लिए जाना जाता है। तो दोनों चीज आप मुझे कमेंट में बताइए। मैं इसका राइट आंसर अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारा एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप स्टडी आईक्यू ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.